पंजाब दी मान सरकार इस वक्त वड़े बदला दे दौर चो गुजर रही है वजारत अते सुबी दे परशासरी के बदला दे विचाले होन पंजाब दी आर्थिक हालत नू ठीक करन दे लई बारो रिटाइड अधकारियां दी नियुक्ती किती गई हैं जिसनों लेके श्रोमणी अकाली दाल समेत कॉंग्रस ने भी सवाल चुके हन काली दाल ने मान सरकार नू के देंक हैं के देख लो खोती बदला दे नतीजे इना नियुक्तीयां ने ए तस्वीर साफ कर देती है के पगवंतमानों सिर्फ मोरे वजू वर्त के पंजाब दा सारा परबंद सिद्धा दिल्ली तों कंट्रोल किता जा रहे हैं ते पंजाब दा पैसा लुट के दिल्ली पहुंचाया जाओगा केंदे पंजाबियों जे होन भी तुसी है ना लुटेरियां दे खिलाफ अवास ना चुकीता याद रख्यो लंगे आवेला मुड हाथ नी ओना कॉंगर्स से सीनर विदा एकसोपाल सिंग खेरा ने अर्विंद मोदी दी नियुक्ती नू लेके स्वाल खड़े कर दें कि है कि किसे गयर पंजाबी नू अर्विंद केजरी वाल दे वलों सलाकार नियुक्ती कीते जान दा मतलब है कि उनना ने मन लेके आर्थिक हालात सु अरण देवेच मान सरकार फैल साबित होी है जाजके चोणा तो पहला कैंथे देण दावा कीता है कि असी कर्बशन नू खतम करके च्रणजा हजार क्रोड कठे करांगे गैर कनौनी माइनिग नू खतम करके वी हजार क्रोड दी कमाई करांगे ख्यारा ने दुज़त स्वाल कीता के सूबे दे वित्विपपा अगवेचस कत्तर पदर दे कई अधिकारी मोज़ोदने बारों ले आके तुसी ए साविद करन दी कोशिश कीती है कि पंजाब दे अधिकारी काबल नहीं कैने मान सरकार ने साड़े आर्थ शास्तरियां दावी अपमान कीता है बिकरम सिंग में जीठिया ने भी अरविंद मोदी दी न्युक्ती ते मान सरकारों के इरदियां तांज कास्तियां कि है कि इना नियुक्तियां नाल पगवंतमान दिल्ली दे रिमोट कंट्रोल ना चलनगे तेहुन पगवंतमान अर्विंद केजरी वाल दा सिर्फ तो ताबाण के रहेगे ने इस सारियान नुजुक्तियां दास्तियां ने केज जीवाल ने अपने बंदया रही मोख मंतरी दफ्तर ते कबजा कर ले ते हुन पंजाब तो पैसा लोटके दिली दियां चोणा विच खार्चे जाओगा की पंजाबिया ने इस बदलाल ही वोटा पाईयां सी दरसल नवे चीफ सकतर के पी सिनहा ने चिठी जारी करके और्डर करड के रिटाइड आईयारस अधिकारी अरभिंद मोधी नुँ बित मंतरा ले देवेच फिजिकल अफेर्दा चीफ सलाकार ने युक्त कीता है कैबनेट रैंक और नो देता गया है मंतरियां वांगू टीए डीए स्टाफ दफ्तर कारकार सारे जरूरी चीजां देती हैं जान गया ते नाल ही ओ पंजाब तो बार अपनियां प्रफेशनल सिवामा वी जारी रख सकनगे एस दे नाल ही इस दिन आल ही पंजाब सिरकार ने कौमांतरी पदर दी शकसियत सबेस्टियन जेमस नो वित्ती मामले अधास लाकार न युक्त कीता है उनानो सकत्तर पदर दा रैंक दिता गया है सबेस्टियन जेमस ड्यूक युनिवस्टी देविच परफेसर हान पंजाब बीजेपी दे सुबा पर दान सुनील जाखर दी गैर हाजरी देविचाल एकेंदरी रेल मंत्री रवनीत बिट्टू नू पार्टी पर दान बढ़ाय जान दी अवाज उठनी शुरू हो गई है जलंदर तो साब काएंपी दे बीजेपी दे लीडर सोशील कुमार रिंकू ने इस वाल इशारावी की तैलो दे आना तो जलंदर तक गड़ी देविच रवनीत बिट्टू नाल बैठे रिंकू दा एक वीडियो सामने आया जिस विच रिंकू ने कहा है कि तुसी साड़ी ली आते करमजीत को और च्वादरी वी बैठे सन कबरा मताबिक पंजाब बीजेपी दे कुछ सेनियर लीडरा ने जाख़ड नू हटाउन ली हाइक मान नू चिठी वी ली है गड़ी दे विच बिट्टू नाल बैठे मन रंजन कालिया ने एक टीवी चैनल नाल गाल बात कार है कि हा कि बिट्टू मांतरी बांतो बाद पहली वरी जिलंदर आयसान इसनू किसे होर गाल नाल ना जोड़ा जावे हाला कि उन्हाने यह जरूर कि हा कि मेंबर्शेप बना उन्टो बाद नमास उबा पर दान चुने आ जाओगा सुशील कुमार रिंकु दे वलों सांजी क कि हर कोई अंदाजल आ सकते है कि किस तरह पंजाब बीजेपी दे विच रवनीत बिट्टू दा नाम अगिवदा के पार्टी नूँ वर्क पार्टी वरकरानु सुनेहां दिता जार है यह सुनेहां कितना किते सुनील जाखड नूँ भी दिता जार है जाखड लगातार पा जाखड नूँ वारी वारी मिल रही पैरोल तेवी करडा इतरास जिताया सी शिनिचरवार स्वेरे एक मीडिया अदारे देवलनों एक वीडियो पोस्ट कीती गी जिस विच सुत्रां दे हवाले नल दावा किता गया कि शंबू बॉर्डर ते बैठे किसान मोर्चे चलां देली कानूनी नोटिस पे जन्दी चितावनी दती है किसान लीडर अमरजीत सिंग मोडी ने किहा के मीडिया अदारे देवलनों पाएगी ख़बर सरासर चूट है मोर्चे न तोडन दी कोशिश है जान बुझ के साजिश्ते तहत अफवामा फैलान्या गण्याने हाल लंगी राती ता मोरचे दी सारी लीडरशिप दी लंबे समय तक मिटिंग हुई है जिस विच ठांड दे मौसम नूँ देख देया मोरचे देविच लंगर ठैरन पक्के रस्तियाद दे पुखता परबदना दी चर्चा कीती गया है दोमे फोर्मा के दे लंबे समय तो संग सरकार सी ओदो भी किसाना ने संगर्श कीता सी जो तक साधिया मंगा नहीं मनिया जा दिया ओ तक संगर्श लड़ांगे ते उक्त टीवी चानल नूँ नाम मी टीवी चानल है ओसनू खबर चलॉन समंदी कानूनी नोटिस पे जंदी भी ताड़ना दिती गई है कि हर्याना के अंदर सरकार बन गई है बीजेपी की सैदे अंदोलन नहीं होगा पिछले दस साल से बीजेपी की सरकार है और बीजेपी की सरकार के अंदर ही हमने संगर्श किया है अंदोलन लड़ा है बीजेपी दे केंदरी राजपंतरी रवनीट सिंग बिट्टू ने एक वरी फेर तो किसान ना ते निशाना लौने अविबादित बयान देता है कि पंजाब दे किसान लीडर सुभी नू परबाद करंच लगे हुए ने हरयाणे दे यह चोड़ाने केंदर साबित कार दता है कि किसान अदिनाल कोई नी खड़ा हरया ने लोक किने सेने ने एवि सिध्ध हो गया विट्टू ने क्या किसान क़ोगोख ना ले वोटि नी पाई लीडर बने हुए ने व पंजाब नू बरवाद करने हुए मैंने जड़े किसान लीडर कहा रहे अपने अपनों ओधर बीजेपी दे लीडर हरजीत सिंग गरेवाल ने कहां के लोग किसाना नू सामझ गये ने इसे लिए हरे आने विच किसाना कोई असर वेखनू नी मिले आ बहुते किसान लीडर स्यासतों प्रेरिथों के ही परदर्शन कर देने इस अड़ी पार्टी कहां दे किसाना नाल है बाकि मुश्किलान दा हाल भी गलबाद जरीए कीता जाओगा पर ओदे वीचे किसाना दा हेत्थ होना चाहिए हाला के गरेवाल ने बिना रवनीत बिटू नाम लए नसीयत विदेती के साध्डा कोई वी लीडर कुड़तन नाल किसाना ने खिलाफ नाम बोले ओ साध्डा एक एहम हिस्सा हन। नाम लए नाम बोले ओ साध्डा कोई वी लीडर कानूनी माइनिंग दा कते तो वीडियो अपने सोशल मीडिया ते साध्डा कारदे हुए मान सरकार दे एक मंत्री ते गैर कानूनी माइनिंग दा एलसाम लाया है। मजीठिया ने कहा के मंत्री कुलदीप सिंग तालीवाल दे निगरानी हेठ गैर कानूनी माइनिंग चल दी है। माद्मी पार्टी दे दो मंत्री हर जोट सिंग बैंस दे कुलदीप सिंग तालीवाल दे उना ने इलसाम लाय हैं ते CBI जांच दी मंग कीती है। दावा कीता है के पिंड तंग इदी है, रमदास इलाके दे वेचे पैंदा है, हलका अजनाला है। पिशले वी दिना तो 60-70 ट्रक दिन रात पारत पाकिस्तान सरहाद दे नजायस मायनिंग दे वेच केंदे लगे होई ने। इस तो जादा बुरा हाल केंदे की हो सकता है। इस सरकार सिर्फ आम आदमी नों परिशान कर रही है, जद के आम आदमी पार्टी दे ही नामते बढ़ी है।